इन्फोर्मिशन टेक्नॉलजी इन्फोर्मिशन टेक्नॉलजी में बहुत सारी चीज़े नहित हैं जिसमें सबसे इंपॉर्णन चीज़ें इन्फोर्मिशन इन्फोर्मिशन की बात करेंगे हम और देखेंगे डेटा इन्फोर्मिशन में क्या अंतर है और information technology में ऐसी क्या special चीज आई और इसने क्या बाकी चीजों से अलग किया information technology में creation, storage और dispersal याने की बनाना, रखना और इसका उप्योग करना data और information का, दोनों का data भी हो सकता है, वो information भी हो सकता है और इस information technology के तीन main components है computer, communication याने की बाच्चीत और उसके माध्यम और साथ में समझदारी, know-how data क्या है, data basically क्या है जो process ने हुआ हो जैसे अगर कोई detail आती है और कोई figure आते हैं कोई numbers आते हैं तो उन्हें data कहते हैं लेकिन अगर वो figure number को बहुत organized तरीके से meaningful तरीके से आप बना दे या किसी चीज में उप्योग करने के लिए बना दे उसे हम information कहते हैं और knowledge क्या है ये आपके understanding है और उस awareness है उस information के बारे में ताकि जो information आपने data से बनाई है उसका आप भली भाती उप्योग कर सकें किसी की भलाई में तो information technology में क्या आता है जैसे हमने अभी बात की computers, communication और know-how इन तीनों को जोड़ दिया जाए तो information technology जो है वो बन जाती है ये forces है information technology के computer, communication और know-how यानि understanding तो computer की बात करते हैं computer क्या है computer जो है वो electronic system है जिसमें आप instruction दे सकते हैं रख सकते हैं और उसे retrieve कर सकते हैं computer जो है वो छोटे से लेकर बड़े तक होते हैं आज कल तो सबसे चोटे होते हैं जो आप जिनको easily manage कर सकते हैं और जिनकी जो processing power है वो moderate होती है जैसे कि desktop computer, notebook, laptop, tablet PC, personal digital assistant यानि की PDAs और palm tops फिर mid range की बात करते हैं mid range में क्या है कि यह super computer और mini इसके बीच में जो हमने अभी discuss के उसके बीच में होता है और उनकी processing power भी इन दोनों के बीच में ही आती है और अगर हम super computer की बात करते हैं तो जो बड़े बड़े difficult calculation होते हैं वो इसमें किये जाते हैं तो computer हम और आगे बात करते हैं इसमें hardware होता है यानि कि आप जो computer है उसके और associate equipment उनको हम पूरा hardware कहते हैं programs क्या है वो set of instruction है और फिर software ये software क्या है कि जो set of instructions है उनको अगर आप किसी meaningful way में आप computer में दे या फिर communication में दे तो उने हम software कहते हैं software basically set of instruction ही होते है set of programs ही होते हैं और system क्या है ये system ऐसे component है जो आपस में एक साथ बातचीत करके किसी particular काम को या purpose को करने की चमता रखते हैं और system क्या भी हमने बात की अब हम बात करतें information system की तो information system इसमें क्या हुआ कि ऐसा system जो information दे सके जानकारी दे सके जिसमें जो दिक्कत है problem है या कोई एक objective है उसको solve किया जा सके through process किसी department के लिए या किसी business के लिए अगर हम यहाँ पर देखें एक typical business system है तो computer का हर जगा कहीं न कहीं उप्योग है और इसी तरीके से information technology का भी तो information technology में आप दूसरा जो important चीज़ आती है वह है communication network communication याने आप data या information भेजे या receive करें computation या communication network में क्या आता है आपकी locations, node, hardware program, software program ताकि आप transmit कर सके और receive कर सके data या information अब communication तो ठीक है data communication क्या है data communication मतलब specifically data और information किसी communication medium के थुरूब इसके जरूरी नहीं कि wire ही हो यह wire के अलावा भी यानि कि जिसे हम wireless कहते है उसमें भी यही data communication कहलाएगा तो ultimately क्या चीज़ है information technology की कि आप कुछ special करें कुछ अलग करें fast करें और ज्यादा लोगों तक वो चीज़ पहुंचें तो आपका know-how क्या है इसमें जो तीसरी चीज हमने बात की दी know-how मतलब आप familiar हो आप IT के tools के बारे में जाने जिसमें internet भी है और आपकर वो skill हो जिससा आप इस tools को use कर सकें और कि कोई problem या कोई दिक्कत को solve कर सकें तो जो 6 functions है information technology के वो है capturing, transmitting, storing, receiving रखना, generate करना और साथ में finally process करना तो capturing, capturing मतले आप जो records है वो आप ले सकें उन्हें process कर सकें प्रोसेस मतलब आप convert कर सकें, analyze और synthesize कर सकें इसमें data information word, image, voice सारी processing आती है फिर generation अब आपके पास जो information आ गई उसको आप किसी useful form में present कर सकें यह को visual image भी हो सकती है या या फिर कोई presentation भी हो सकता है इस तरीके से और storage and retrieving मतलब यह है कि आप कोई चीज store करें और फिर उसको retrieve कर सकें या ने कि उसको उसी भाती आप use भी कर सकें निकाल भी सकें वह से और transmission की जहां बात आती है वो है कि through email, voice mail यह आपके transmission की बात होती है benefits क्या है information technology के अभी हमने इतनी बात की information technology की तो इसका benefit क्या है देखें यह fast है speedy है, consistent है, precise है और reliable है आप इस पर विश्वास कर सकते हैं और आपका इनके अगर हम principles की बात कहें IT का principle क्या है तो लोगों की मदद है आप problem solving है बैसे के लिए जो भी दिक्कते आएं उनको solve करना है आपकी principle of information technology है information technology हमारे आसपास हर जगा है चाहे टेलिविजन हो, education हो, training हो, entertainment हो, shipping हो, कोई paper work हो, पैसा या investment हो, agriculture या खेती हो, या taxation accounting हो, health medicine हो, manufacturing हो, journalism हो, energy या sport ये सभी में IT आपको मिलेगी और साथ में responsibility क्या है IT की, कि वो आपको inform रखे, आप उसका proper use हो IT का और आपकी चीजों को save guard भी करें शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, जो source है, वो मैंने यहां से लिया है, धन्यवाद आप सभी लोग का झाल